हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे चैने के रजगुले तो इसके लिए मैंने एक लीटर दूद फूल क्रीम लिया है अमुल का तो इसे हम गरम कर लेते हैं कि दिए यह तो इसे हम गरम कर ले जब कर लेंगी तो ब्हुत मिलों कर लेंगे इसके यदो अब साट्रिक आकमtså के लिए पानी गराय और पेल और सकते है या फेराप सिर्कर भी डाल सकते हैं तो स्सें वहलों आपिलों बनिया है इसका जितना रास्तों को उतम ही हम इसमें पानी में लाएंगे लिए दोचमचरा से तो चमचरा से पानी डालेंगे तो दूद देखी उबल गया है एक वाल आ गया है तो अच्छी से हिलाते हुए यह उबालेंगे ताकि इसमें दूद नीचे ना जम जाए तो इसे बंद कर कर देंगे एक उबाल आने के पास बंद कर देंगे हम इसे और थोड़ा सा थंडा पानी में डाल देंगे दो मिनट बस इसके रखेंगे ऐसे हम तो यह दूद्ध दो मिनट के हम थंडा होने देंगे बस इसके बाद हम इसमें तुरंत हम इसमें डाल देंगे निम्बू का रज आपकर दूद्र के राखा था उसको अच्छी से मिक्स करके हम प्रश्ट धीरे धीरे इसमें डालते जाएंगे जब तक कि दूद्र ना फटे और को दिरे दीले मिक्स करेंगे जब तक नहीं फटेगा तो तक टो भूसमा डालते जाएंगे तो यहां पर मैं डाल रहे हूं निम्भू का रस तो यह दिखे दूद्ध फटने लग गया है अगर दूद्ध पूरा फट जा रहा है जल्द तब पूरा रस इसमी ना डाले नहीं तो ज्यादा खटा हो जाएगा और यहां यह फट गया अची से लिखे इस पतार से चैना बन आता प्रणने डाल सकते तो इसे अची से Πानी निकल या ऊ Mouse एक प्रणी में डाल सकते हैं इससे अच्छी से हम कपड़े में पूरा शान लेंगे और हम कe कपडे में पूरा नपने निकल act जब एक तरह चाइने को हम अच्छी से दोलेंगे क्योंकि इसका निम्बू का जो रस खटा पर जो है इसको अच्छी से नीकल जाएगा और चाहिने खटे नहीं वनेंगे तो हमसे दो तिन बार अच्छी से दोलेंगे मैंसे तो लिए से और इसको हम ऊपड़े को एकठा करके सब तरफ से इसका पानी में अच्छे बिल्गुल निकाल लेंगे पानी पह्थ को हम एसे रख देंगे इसके उपर हम कुई थाली कर प्रक देंगे पांच मिने उसके बाद हम देखेंगे जब तक हम यहां कड़ाई में इसके छाषनी हुइं जोहित नीज के जाये से एक हम इने चीन फॉर इन आ निया है की सितार वह चीनी होनी चाहिए इसलिए की ख़ेल भातीं को जाना आर्ग में लीकल यह उख सच्रतनी के लगा प्रेसा लिज में तो किंहब्ष परोमा नहीं बनाएंगे हम जायता से हमें से अच्छी इसे मसले बिल्कुल अच्छी से मसलेंगी जयसे मक्खनूंक्त देखा एक सब्सक्राइब लिए हुद शय हमिज पर नहीं हम अदो जो आइसे च corazón बनालेंंगे इसी प्रकाद घूल गोल कि लेक्ष कर लेंगे तो यह दिखिए डालों के और तो दूट जाएंगे तो ये 5-7 मिनट तक हमको अच्छी से ये हाँ थेली से मैश करने पड़ेंगे ताकि मैदा और चान अच्छी से मिक्स हो जाए फिर हम उसके गोले बनाएंगे बड़े या छोटे जैसे भी फिर उबलती हुई चाशनी में हमें से एक एकर के डालेंगे बॉल्स को एकठा बॉल को नहीं डालेंगे चाशनी में मैंने इलाची पॉठर में डाल दिया था इसाता थेलाची पॉठर में ने कूट कर ऐसे लेची डाल दी थी और फिर ये देखिए बॉल्स में एक बाल डाल दी है और से धीरी जिए चमर की साइटा से हम हलके हाग से हिलाएंगे क्योंकि तौन यह देखिए फूल के बड़ हो गाये तो हमसे फूल के गृआ रवी दालें गे बीच बीच में क्यूंकि चाशनी ठीक जेह स्थी होगी तो फिर वो पी जाएंगे एकका म तो हम इसमा ग만पानी ही डालेंगे ताकि चाशनी दम पकली हि रहे तो जैसे हमको लगे की चाशनी ठोड़ी गाडि हो कि इस में हम दो चार जो चम जो हम इसमे घरम पानी के डाल देंगे तो हमारी जो सो आपसे बनाएंगे झोले तो देखेंट मैं अब इस प्रकार से बनाईये और मुझे किसको तो इसमें यही ध्यान रखना है कि फ्लेम आपको इतनम हाई ही रखेंगे और गरब पानी दालेंगे जाशनी कि थीक नहीं होने चाहिए इक नहीं होने चाहिए जितने पत्ली होगी इतने ही अच्छी से पूलेंगे और बनेंगे और एंक्स फॉर वाचिंग मिलते हैं अगले वीडियो में